हम्म ठीक। देखिए आप लोग का जो दूसरा चैप्टर चल रहा था कॉम्प्लेक्स स्ट्रेसेस, उसका जो थ्योरी सेशन था वो कंप्लीट हो चुका है। अब आज से आप लोगों का ऑब्जेक्टिव सेशन स्टार्ट होने जा रहा है। तो जितने भी कॉम्प्लेक्स स्ट्रेसेस में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते हैं वो सारे के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ पर लिए गए हैं और एक एक करके सारे के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको सॉल्व कराए जाएंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। देखिए पहला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि अच्छा, जितने भी क्वेश्चन होंगे कोशिश हमारी ये रहेगी कि आपको एनालिटिकल और ग्राफिकल दोनों मेथड से बताया जाए। लेकिन कई सारे क्वेश्चन हमारे ऐसे भी होते हैं जो ग्राफिकल मेथड से आसान पड़ेंगे, कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो एनालिटिकल मेथड से आसान पड़ेंगे। तो जो मेथड ज्यादा इजी होगा हम लोग उसको प्रेफरेंस देंगे, ठीक। तो चलो फिर क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है। तो पहला क्वेश्चन ये बोला जा रहा है, question number one, when a body subjected to direct tensile stress. मतलब कहा जा रहा है कि किसी बॉडी पर डायरेक्ट टेंसाइल स्ट्रेस लगा हुआ है और वो डायरेक्ट टेंसाइल स्ट्रेस देखिए कितना बोला जा रहा है, सिग्मा। मतलब किसी एक बॉडी पर डायरेक्ट टेंसाइल स्ट्रेस सिग्मा काम कर रहा है इन वन प्लेन। और आगे देखिए बोला जा रहा है then the normal stress बताइए on an oblique section of the body inclined at angle theta. मतलब एक ऐसा प्लेन है जो इस प्लेन के साथ कितने एंगल पर झुका हुआ है, थीटा एंगल पर। और इस एसी प्लेन पर आपसे जो पूछा जा रहा है वो पूछा जा रहा है नॉर्मल स्ट्रेस। नॉर्मल स्ट्रेस मतलब एफ एन। तो याद करिए हमने आपको फॉर्मूला बता चुके हैं कि यहाँ जो एफ एन का फॉर्मूला होता है उसका फॉर्मूला होता है F x cos square theta. ये एकदम पहला केस है जब आपका केवल और केवल एफ एक्स लगा हो तो उस समय आपका जो नॉर्मल स्ट्रेस होता है किसी इंक्लाइंड प्लेन में उसका फॉर्मूला होता है एफ एन बराबर F x cos square theta. तो बताइए जरा अगर F x cos square theta है तो आप देखिए यहां पर एफ एक्स की जगह सिग्मा है, तो सिग्मा है तो जो इसका आंसर हो जाएगा तुम्हारा वो हो जाएगा सिग्मा कॉस स्क्वायर थीटा। तो सिग्मा कॉस स्क्वायर थीटा इसका पहला आंसर आ गया। तो देखिए इनमें से कौन सा answer sigma cos square theta है, तो कहोगे ऑप्शन नंबर बी। तो पहले का आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अच्छा, इस एसी प्लेन पर नॉर्मल स्ट्रेस ये होता है, बट इस एसी प्लेन पर पूछा जाता है कि बताओ जरा शियर स्ट्रेस क्या होगा। तो याद करिए शियर स्ट्रेस का फॉर्मूला होता है F x by two sine two theta. तो शियर स्ट्रेस का formula F x by two sine two theta होता, बट एफ एक्स का जो नाम दिया जा रहा है उन्होंने सिग्मा बोला है। तो बताइए जो शियर स्ट्रेस क्यू हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, तो कहोगे sigma by two sine two theta. लेकिन सवाल में शियर स्ट्रेस नहीं पूछा था, सवाल में पूछा था इन्होंने नॉर्मल स्ट्रेस। नॉर्मल स्ट्रेस पूछा था तो नॉर्मल स्ट्रेस का जो आंसर आ गया वो सिग्मा कॉस स्क्वायर थीटा आ गया। इसी वजह से जो ऑप्शन नंबर हो जाएगा वो बी करेक्ट हो जाएगा। तो पहले का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कहा जा रहा है।
अगला क्वेश्चन ये है कि when a body is subjected to direct tensile stress, मतलब किसी एक बॉडी पे डायरेक्ट टेंसाइल स्ट्रेस सिग्मा काम कर रहा है इन वन प्लेन, बिल्कुल सेम वही सवाल है, लेकिन then tangential या शियर स्ट्रेस बताइए on an oblique plane, oblique section of the body inclined है। लेकिन देखिए इस वाले सवाल में दूसरे नंबर पे आपसे नॉर्मल स्ट्रेस नहीं पूछा जा रहा, इस दूसरे वाले नंबर पे उस ऑब्लिक प्लेन पे पूछा जा रहा है आपसे शियर स्ट्रेस बताइए कितना होगा। तो अब यही बताया कि ऑब्लिक प्लेन पे जो शियर स्ट्रेस होता है उसका फॉर्मूला होता है sigma by two sine two theta. तो देख लीजिए sigma by two sine two theta कौन से ऑप्शन में है, तो आप कह सकते हो कि जो sigma by two sine two theta है वो हमारा पहले में नहीं है, दूसरे में नहीं है, तीसरे में है। तो आप कह सकते हो कि दूसरे का जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, sigma by two sine theta sine two theta. तो देखो पहले क्वेश्चन पूछा जा रहा था नॉर्मल स्ट्रेस, इसलिए सिग्मा क्रॉस स्क्वायर थीटा। दूसरे में पूछा जाता शियर स्ट्रेस, इसलिए sigma by two sine two theta. उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, इसमें क्या पूछा जा रहा है, इसमें पूछा जा रहा है रिजल्टेंट स्ट्रेस बताइए क्या होना चाहिए on an inclined plane which inclined at an theta, the normal of the cross section of the body which is subjected to direct tensile stress. मतलब जिस पर डायरेक्ट टेंसाइल स्ट्रेस काम कर रहा हो, that means ये डायग्राम में बना हो, डायरेक्ट टेंसाइल स्ट्रेस काम कर रहा हो, तो उस पर आपको जो बताना है वो बताना है रिजल्टेंट स्ट्रेस। तो मेरे भाई रिजल्टेंट बताना है तो आपको रिजल्टेंट स्ट्रेस चाहिए। तो बताइए इस पर जो नॉर्मल स्ट्रेस अभी अभी जाना कि नॉर्मल स्ट्रेस कितना आया है, तो वो आया है सिग्मा क्रॉस स्क्वायर थीटा। अगर रिजल्ट शियर स्ट्रेस पूछा जाए कितना आया है, तो शियर स्ट्रेस आया है sigma by two sine two theta. But इन्होंने ना तो ये स्ट्रेस पूछा ना तो शियर पूछा, इस बार पूछा है रिजल्टेंट स्ट्रेस बताइए कितना होना चाहिए। तो आप सबको पता है कि ये दोनों के दोनों स्ट्रेस परपेंडिकुलर होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं, जिसकी वजह से अगर आपको रिजल्टेंट स्ट्रेस निकालना हो तो अंडर रूट करके दोनों स्ट्रेस के स्क्वायर को जोड़ दीजिए। तो मेरे भाई ये बताओ, ये जो साइन टू थीटा है तो साइन टू थीटा को two sine theta into cos theta लिखा जा सकता है, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा। तो जब स्क्वायर करा के जोड़ा जाएगा तो आप ऐसा कह सकते हो कि यहाँ स्क्वायर हो जाएगा सिग्मा कॉस स्क्वायर थीटा का स्क्वायर। अगर जबकि यहाँ स्क्वायर पूछा जाए कि बताइए यहाँ कितना स्क्वायर हो जाएगा, तो साइन टू थीटा का तो आपने two sine theta into cos theta करके दो को कैंसिल कर दिया, तो यहाँ बचेगा sigma cos theta into sine theta का स्क्वायर, तो sigma cos theta sine theta का स्क्वायर बचेगा। सवाल यह है कि इसको कैसे सॉल्व कराया जाए, तो आर बराबर, अब एक बात बताइए जरा, दोनों से sigma square sigma square common हो जाएगा, लेकिन जैसे ही आप लोग अंडर रूट हटाएंगे तो बाहर मात्र आएगा सिग्मा। अब एक बात बताइए, यहाँ भी कॉस स्क्वायर थीटा है और यहाँ कॉस की पावर फोर थीटा है, तो एक कॉस स्क्वायर थीटा बाहर ले लिया जा सकता है, बट अंडर रूट के बाहर आएगा तो केवल और केवल कॉस थीटा बचेगा। तो अंडर रूट के जो अंदर बचेगी वैल्यू वो यहां से बचेगा कॉस स्क्वायर थीटा, जबकि यहां से बचेगा केवल और केवल साइन स्क्वायर थीटा। तो मानी बात है इन दोनों का योगफल कितना हो जाएगा वन। तो आप ऐसा कह सकते हो कि जो रिजल्टेंट स्ट्रेस आएगा वो आ जाएगा सिग्मा कॉस थीटा। तो रिजल्टेंट स्ट्रेस का मान आ गया सिग्मा कॉस थीटा। तो आप इसमें रिजल्टेंट पूछा जा रहा था, इसलिए जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सिग्मा कॉस थीटा आंसर हो जाएगा। तो इसका तीसरे का क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो तीसरे का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो गया। ये तीन क्वेश्चन एकदम बेसिक क्वेश्चन लिए गए हैं ताकि आपको फॉर्मूला एक बार माइंड में हिट कर जाए कि हाँ फॉर्मूले में क्या हमारा फॉर्मूला होता है पहले वाले केस का। तो तीन क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। अब देखिए क्वेश्चन नंबर चार क्या बोला जा रहा है। क्वेश्चन नंबर चार बोला जा रहा है कि a body subjected to direct tensile stress, मतलब किसी बॉडी पे डायरेक्ट टेंसाइल स्ट्रेस सिग्मा काम कर रहा है, कुछ ये है कहा जा रहा है सवाल के अनुसार। पर आगे बोला जा रहा है the shear stress is maximum, कहा जा रहा है कि जो शियर स्ट्रेस है वो मैक्सिमम है जिस प्लेन पर, at a section inclined at to the normal of the section, मतलब कहा जा रहा है कि जो नॉर्मल ऑफ the section होगा उसके साथ कितना इंक्लिनेशन बनाएगा, कौन इंक्लिनेशन बनाएगा, जहां पर शियर स्ट्रेस हमारा मैक्सिमम होगा वह सेक्शन, उस नॉर्मल ऑफ the section यानी जो आपका सेक्शन का नॉर्मल होगा उसके साथ कितना इंक्लिनेशन बनाया जाएगा। आपका क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है। तो चलो फिर सॉल्व कराते हैं, देखते हैं। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि जिस प्लेन पर शियर स्ट्रेस मैक्सिमम होगा तो वो बताना है कि ये कितना एंगल बनाएगा। तो आप सबको ये बात पता है कि जो शियर स्ट्रेस मैक्सिमम होता है वो पैंतालीस पे मैक्सिमम होता है। तो पैंतालीस के एक नहीं दो ऑप्शन है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ए और बी में से कोई एक ऑप्शन होगा। बट मैक्सिमम शियर स्ट्रेस और मिनिमम शियर स्ट्रेस मैग्नीट्यूड में बराबर होते हैं, बट चिन्ह अपोजिट होता है। तो देखते हैं फिर हम लोग कौन सा ऑप्शन बनेगा। तो भैया इसको लगाना है तो आप mohr circle से लगाइए, ज्यादा बेटर पड़ेगा। अगर आप इसको mohr circle से लगाएंगे तो आप कह सकते हो कि सिग्मा टेंसाइल स्ट्रेस है, तो यहाँ सिग्मा का पॉइंट आ गया, तो यहाँ पर हमारा एफ वाई का पॉइंट आ जाएगा। अगर इसका mohr circle ड्रॉ किया जाए तो mohr circle कुछ इस प्रकार से बनेगा इसका mohr circle. अब एक बात बताइए, mohr circle ड्रॉ किया तो ये पॉइंट हमारा सी हो गया, सेंटर हो गया। अब एक बात बताओ, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस एक तो टॉप पर मिलता है और बॉटम पे भी मिलेगा मैक्सिमम। ये मैक्सिमम इस वजह से बोला जा रहा है क्योंकि दोनों पर ही शियर स्ट्रेस का मान मैक्सिमम तो होता है बट चिन्ह अपोजिट होता है। तो यहां से ये कितना एंगल बना रहा है तो कहोगे नब्बे। यही तो हमारा प्रिंसिपल प्लेन या रेफरेंस प्लेन होता है। ये प्लेन, ये प्लेन, यही वाला प्लेन तो है, तो कितना एंगल बना रहा है नब्बे, और दूसरा वाला कितना बना रहा है दो सौ सत्तर।
बट ये जो एंगल है ये एंगल आपका mohr circle में है। तो हमने आपको बताया था कि जब mohr circle से इधर आते हैं, ब्लॉक डायग्राम में आते हैं, तो एंगल को आधा करते हैं। तो नब्बे का जो आधा हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, पैंतालीस, यानी शियर स्ट्रेस मैक्सिमम पैंतालीस पे होगा। और दो सौ सत्तर का जो आधा हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, एक सौ पैंतीस। तो कह सकते हो कि दो सौ सत्तर का आधा एक सौ पैंतीस, तो पैंतालीस और एक सौ पैंतीस ही वो दो एंगल होंगे जिस पर शियर स्ट्रेस मैक्सिमम मिलेगा, मैग्नीट्यूड में मैक्सिमम मिलेगा। तो देख लीजिए पैंतालीस और एक सौ पैंतीस कौन से ऑप्शन में है, तो पैंतालीस और एक सौ पैंतीस जो है वो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो गया, ए गलत हो गया, पैंतालीस तो है लेकिन नब्बे डिग्री की वजह से गलत हो रही है, ये तो टोटली गलत है। तो चौथे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, देख लीजिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोला जा रहा है, when a body is subjected to direct tensile stress in one plane. फिर वही सेम केस है, किसी बॉडी पर डायरेक्ट टेंसाइल स्ट्रेस लगा हुआ है और वो डायरेक्ट टेंसाइल स्ट्रेस जो लगा हुआ है वो आपका लगा हुआ है सिग्मा, तो ये डायरेक्ट टेंसाइल स्ट्रेस आपका सिग्मा हो गया। फिर क्या बोला जा रहा है, is direct tensile stress sigma in one plane, the maximum shear stress is, और आगे लिखा है खाली जगह है the maximum normal stress, मतलब मैक्सिमम जो शियर स्ट्रेस होगा वो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस का क्या होगा। तो मैंने बात है आप लोग इसका mohr circle बना लीजिए, ज्यादा बेटर पड़ेगा। तो mohr circle इसका बनाया जाए इस डायग्राम का, तो आप कह सकते हो कि ये हमारा सिग्मा वाला पॉइंट आया और एफ वाई नहीं लगा तो एफ वाई का पॉइंट आपका जीरो आ गया। तो दोनों पॉइंटों को मिलाकर आप mohr circle ड्रॉ कर दीजिए। तो जैसे ही mohr circle बनाया जाएगा तो ये इस तरह कुछ mohr circle बनेगा। तो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस तो सिग्मा है, लेकिन इन्होंने पूछा था मैक्सिमम शियर स्ट्रेस is खाली जगह है the maximum normal stress, तो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस का मान तो सिग्मा है, जो कि सिग्मा है आपका, ये सिग्मा मान है। तो बताओ मैक्सिमम ये सेंटर हो गया, तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस यही तो होता है जो कि mohr circle की क्या होगी, रेडियस। अब एक बात बताओ, ये तुम्हारा ऑरिजिन रहा, ऑरिजिन से यहां तक की दूरी कितनी है सिग्मा, ऑरिजिन से यहां तक की दूरी कितनी है सिग्मा। तो बताओ आधी दूरी कितनी होगी, तो आधी दूरी हो जाएगी सर ये सिग्मा बाई टू, और यही तो रेडियस है। तो आप कह सकते हो कि जो रेडियस है वो सिग्मा बाई टू है, और जो रेडियस होती है वही तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होता है। तो आप कह सकते हैं कि जो सिग्मा बाई टू है यही आपका मैक्सिमम शियर स्ट्रेस है। तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस बताइए, मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस, अब ये मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस सिग्मा है, तो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस का आधा ही तो हुआ। तो आप ऐसा कह सकते हैं कि जो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होगा वो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस का आधा होगा, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, वन हाफ। तो यह केस के लिए मैक्सिमम शियर स्ट्रेस हमेशा मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस का कैसा होगा, आधा होगा। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए आपका एक फॉर्मूला ही डायरेक्ट पूछा जा रहा है। क्या है फॉर्मूला, बड़े आराम से देखिएगा और सॉल्व कराएंगे इस फॉर्मूले को।
तो क्वेश्चन ये है कि when a body is subjected to direct tensile stress sigma x in one plane accompanied by a simple shear stress tau x y. कहा जा रहा है कि यदि किसी बॉडी पर आपका सिग्मा एक्स भी लगा है, जिसको आप लोग नॉर्मल स्ट्रेस के नाम से जानते हैं, और शियर स्ट्रेस भी लगा है, शियर स्ट्रेस कुछ इस फॉर्म में लगा हुआ है, और शियर स्ट्रेस को आप सबको पता है कि जो क्यू से भी रिप्रेजेंट करते हैं, टाउ से भी रिप्रेजेंट करते हैं, तो इन्होंने टाउ एक्स वाई से रिप्रेजेंट किया है। तो कहा जा रहा है आपका कि टाउ एक्स वाई से जैसे ही रिप्रेजेंट करोगे तो आपसे बोला जा रहा है कि बताइए उस कंडीशन में मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस कितना होना चाहिए, मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस। तो चलो फिर हम लोग मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस निकालते हैं इस कंडीशन में। तो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस निकालना है तो आप ऐसा कह सकते हो कि जो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस होगा सर उसका फॉर्मूला देखिए क्या होता है। तो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस का फॉर्मूला होता है एफ वन बराबर एफ वन बराबर, तो maximum normal stress F one का फॉर्मूला होता है F x plus F y by two. देखो भाई यहाँ पर एफ एक्स तो काम कर रहा है, बट यहाँ पर एफ वाई कितना है, जीरो। तो फॉर्मूला होता है F x plus F y by two, यानी F x plus F y by two. तो एफ वाई तो जीरो है, लेकिन एफ एक्स है कितना, सिग्मा, तो आप कह सकते हो सिग्मा एक्स बाई टू बस बचेगा, प्लस उसके बाद अंडर अंडर रूट में होता है आपका F x minus F y by two, तो एफ वाई तो है नहीं है, F x minus F y zero है, तो इसका मतलब यहाँ आ जाएगा सिग्मा एक्स बाई टू का स्क्वायर, और फिर आगे होता है प्लस क्यू स्क्वायर, तो क्यू कितना है हमारा टाउ, तो यहाँ पर हो जाएगा टाउ एक्स वाई का स्क्वायर। देख लीजिए, लेकिन देखिए जो ऑप्शन दिए गए हैं वो इस फॉर्म में नहीं दिए गए हैं, ऑप्शन को हमें उस फॉर्म से कन्वर्ट करना पड़ेगा। कैसे कन्वर्ट किया जाएगा, ये जो बाई टू है अगर इस बाई टू का स्क्वायर करा दिया जाए तो ये हमारा फोर हो जाएगा। फोर को एल सी एम लेके इधर भेज सकते हैं, और फोर को जैसे ही हम लोग बाहर निकालेंगे तो फोर का अंडर रूट जो निकलेगा वो टू निकलेगा। तो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस जो हो जाएगा वो sigma x by two plus उसके बाद देखिए वन बाई टू, और इसके बाद आगे आ जाएगा अंडर रूट, ऊपर हो जाएगा सिग्मा एक्स स्क्वायर, और ये जो फोर इधर जाएगा तो ये हो जाएगा four into tau x y का स्क्वायर। तो आप कह सकते हैं कि ये करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा। अब देख लीजिए इनमें से कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट है। ये सर करेक्ट नहीं है, ये करेक्ट नहीं है, ये करेक्ट नहीं है, क्योंकि देखिए यहाँ बीच में माइनस आ गया, हर जगह तो प्लस है, तो जो ऑप्शन हो जाएगा वो हमारा कौन सा सही हो जाएगा, ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए ये ऑप्शन हमारा पूछा जाए तो ये मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस है। अगर मिनिमम नॉर्मल स्ट्रेस पूछा जाता तो ऑप्शन नंबर ए नहीं, मिनिमम नॉर्मल स्ट्रेस पूछा जाता तो यहाँ जहां प्लस लगा हुआ है यहीं पर हो जाता माइनस, जिसकी वजह से कह सकते हो कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाता। तो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस पहला ऑप्शन है, जबकि मिनिमम नॉर्मल स्ट्रेस हमारा दूसरा ऑप्शन है। पूछा गया था मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस, इसी वजह से ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर छठवें का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन।
अब क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर सेवन भी बिल्कुल ठीक उसी तरह का ही क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सेवन ये है कि when a body is subjected to biaxial stress. Biaxial stress का मतलब होता है कि आपकी जो भी बॉडी है उसमें जो है <clears throat> उसमें जो है एफ एक्स के साथ साथ या सिग्मा एक्स के साथ साथ सिग्मा वाई भी लगा हुआ है। तो जब भी कभी ये दोनों कंडीशन एक साथ आए, सिग्मा एक्स और सिग्मा वाई दोनों एक साथ लगे हो, तो उसको बोलते हैं बाई एक्सियल कंडीशन। तो कहा जा रहा है when a body subjected to biaxial stress that is, I E का मतलब होता है that is direct stress sigma x and sigma y is mutually perpendicular, mutually perpendicular planes accompanied by a simple shear stress, then the maximum normal stress बताइए, तब मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस कितना होगा। अरे ये तो सर अभी अभी जस्ट फॉर्मूला देखा था, मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस का फॉर्मूला सबको पता है, F x plus F y by two होता है, प्लस तो F x plus F y by two होता है, तो इसका मतलब ये आंसर और ये आंसर तो टोटली गलत हो गए। उसके बाद आगे होता है प्लस, तो प्लस तो सर इसमें नहीं है, तो यार आंसर भी गलत हो गया। इसका मतलब कंफर्म सर हमारा पहला ऑप्शन करेक्ट होगा, F x plus F y by two plus, अब देखो एक बटे दो बाहर लिया है तो अंदर हो जाएगा F x minus F y का स्क्वायर, और जो एल सी एम फोर आएगा वो इधर चला जाएगा फोर क्यू स्क्वायर। तो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस सातवें का जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि F x plus F y by two होता है, ये दोनों वैसे गलत हो रहे हैं, बाद में प्लस होता है तो ये भी गलत हो रही है सर। तो क्वेश्चन नंबर सातवें का ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठवां। अब क्वेश्चन नंबर आठवां देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर आठवां ये है, फिर से उसी तरह का क्वेश्चन है, थोड़ा आपको फॉर्मूले याद हो जाएंगे इसलिए इस तरह क्वेश्चन शुरुआत में लिए गए हैं। क्वेश्चन ये है कि when a body is subjected to biaxial stress, that is stress sigma x sigma y to mutually perpendicular plane accompanied by a simple shear stress. फिर पूछा जा रहा है मैक्सिमम शियर स्ट्रेस बताइए कितना होना चाहिए, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस। तो आप सबको पता है कि जो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होता है क्यू मैक्स, वो होता है mohr circle की रेडियस, mohr circle की रेडियस। और आप सबको ये बात पता है कि जो mohr circle की रेडियस होती है, अगर सिग्मा एक्स भी लगा हो, देखिए अगर सिग्मा एक्स भी लगा हो, साथ साथ सिग्मा वाई भी लगा हो, और उसके साथ साथ हमारा शियर स्ट्रेस भी लगा हो, शियर स्ट्रेस भी लगा हो, तो इस कंडीशन में जो mohr circle की रेडियस होती है आर, उसका फॉर्मूला होता है under root F x minus F y by two का स्क्वायर प्लस क्यू स्क्वायर। तो ये आपको थ्योरी सेशन बताई गई थी कि mohr circle के जो रेडियस का फॉर्मूला होता है इस कंडीशन में वो होता है हमारा F x plus F y F x minus F y by two का स्क्वायर प्लस क्यू स्क्वायर उसका अंडर रूट। तो देख लीजिए मैक्सिमम शियर स्ट्रेस का कौन सा ऑप्शन है, लीजिए हर एक ऑप्शन में देखिए यहां पर बी और डी ऑप्शन में देखिए, इन दोनों ऑप्शन में F X minus F Y by two नहीं लिखा, सिग्मा एक्स प्लस और प्लस है, इसका मतलब ये गलत हो गया। उसके बाद देखिए अगर इसको अगर सॉल्व कराया जाए तो इन नीचे वो जो चार होगा वो उधर चला जाएगा और चार आगे एल सी एम भी हो जाएगा, बाहर आ जाएगा, कॉमन हो जाएगा। तो मानी बात है इसके अनुसार जो ऑप्शन आपको मिलेगा वो ऑप्शन मिलेगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, जबकि ऑप्शन नंबर सी भी नहीं मिलेगा, आप चाहे सॉल्व करके देख लीजिए। तो आठवें का जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, आठवें का ए, ध्यान रखिएगा इस बात को। चलिए क्वेश्चन नंबर आठवें का ऑप्शन नंबर ए हो गया, क्योंकि पूछा रहा था मैक्सिमम शियर स्ट्रेस, इसलिए ऑप्शन नंबर ए हुआ, रेडियस निकाला है mohr circle की। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है। अब थोड़ा बढ़िया क्वेश्चन स्टार्ट होंगे, कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है लेकिन इस क्वेश्चन को ढंग से लगाइएगा, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और मुंह जबानी क्वेश्चन सॉल्व किए जाएंगे सारे के सारे। देखिए, a body subjected to tensile stress on one plane and another tensile stress six hundred M P A on a plane at right angle to the former. It is also subjected to shear stress four hundred on the same plane. The maximum normal maximum normal stress पूछा जा रहा है। अब ये सवाल केवल और केवल कह सकते हो कि आपको सारे डेटा देकर ही सवाल पूछा जा रहा है। तो देखिए सबसे पहले इन्होंने एफ एक्स का मान दे दिया, एफ एक्स दे दिया बारह सौ, इसके बाद इन्होंने पूछ कह दिया एफ वाई भी दे दिया, एफ वाई दे दिया छह सौ, और इन्होंने शियर स्ट्रेस भी दे दिया कितना लगा है, तो शियर स्ट्रेस दे दिया इन्होंने चार सौ, तो ये हमारा चार सौ हो गया क्यों। अब पूछा क्या जा रहा है, पूछा जा रहा है मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस पूछा जा रहा है, मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस। अब याद करो मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस क्या होता था, एफ वन होता था। यही आपसे पूछा रहा है कि मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस बताइए एफ वन कितना होना चाहिए। अब देखो इन तरह के सवालों को कैसे लगाया, तो फॉर्मूला एकदम अच्छे से याद कर लो भाई। फॉर्मूला इसका होता था F X plus F Y by two पहले वाले में, तो F X plus F Y by two, तो मेरे भाई बताओ क्योंकि एफ वन का फॉर्मूला है तो चार बारह सौ प्लस छह सौ अठारह सौ, अब बाई टू करोगे तो नौ सौ हो जाएगा, तो पहला वाला टर्म इधर का नौ सौ हो गया प्लस, उसके बाद बताइए क्या होता है अंडर रूट, उसके बाद होता था F X minus F Y by two का square, F X minus F Y by two का स्क्वायर, तो बारह सौ में से छह सौ जाएगा तो कितना बचेगा छह सौ, और बटे दो तो छह सौ तो बटे दो हो जाएगा तीन सौ का स्क्वायर ये रहा प्लस, और उसके बाद होता है क्यू स्क्वायर, क्यू स्क्वायर तो बताइए क्यू कितना है हमारा, क्यू है हमारा चार सौ, तो जैसे ही आप क्यू स्क्वायर मतलब चार सौ स्क्वायर करेंगे तो यहाँ चार सौ स्क्वायर हो गया। अब ये बात बताओ यहाँ तीन सौ का स्क्वायर लिखा है, यहाँ चार सौ का स्क्वायर लिखा है, तो सबको पता है कि तीन सौ प्लस चार सौ का स्क्वायर जो होता है वो पाँच सौ के स्क्वायर के बराबर होता है। भाई पाइथागोरस पे में भाई तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर पांच स्क्वायर के बराबर होता है ना। उसी तरह से तीन सौ के स्क्वायर चार सौ के स्क्वायर पांच सौ के स्क्वायर के बराबर। लेकिन जैसे ही आप अंडर रूट लोगे तो पांच सौ स्क्वायर बन जाएगा पांच सौ, तो जैसे ही पांच सौ बनेगा और पांच सौ को नौ सौ में जोड़ा जाएगा तो जो आंसर आ जाएगा मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस का वो चौदह सौ एम पी ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देख लीजिए हमारा करेक्ट आंसर चौदह सौ एम पी ए कौन सा है, तो आप कह सकते हो कि जो चौदह सौ एम पी ए है वो ऑप्शन नंबर डी है।
लेकिन अगर यहाँ मैक्सिमम ना पूछा जाता, यहाँ मिनिमम पूछा जाता, तो मिनिमम पूछा जाता तो आप सबको पता है कि एफ टू are का मान निकालते समय ये जो आपका प्लस है ये बन जाता है माइनस, तो यहाँ पर आंसर आता है चौदह सौ माइनस पाँच सौ, और चौदह सौ माइनस अगर पाँच सौ आता तो आप कह सकते हो कि जो एफ टू आता वो हमारा चार सौ मेगा पास्कल आता। देखिए चार सौ मेगा पास्कल हमारा भी ऑप्शन है, लेकिन ध्यान रखना इन्होंने मैक्सिमम पूछा था इसलिए हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो चौदह सौ। अगर मिनिमम नॉर्मल स्ट्रेस पूछा जाता तो आंसर हमारा करेक्ट होता चार सौ। यदि पूछा जाता है इस सवाल में मैक्सिमम शियर स्ट्रेस बताइए, तो आप सबको पता है कि ये जो बाद वाला टर्म आता है F X minus F Y by two का स्क्वायर और प्लस क्यू स्क्वायर उसका अंडर रूट, जो बाद वाला टर्म आता है यही मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होता है। तो ये बाद वाला टर्म बताइए, तीन सौ का स्क्वायर चार सौ स्क्वायर कितने का स्क्वायर आएगा, पांच सौ का स्क्वायर, तो लेके अंडर रूट लिया जाएगा तो पांच सौ, तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होता तो ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट होता। तो मतलब एक सवाल में आपसे समझना पड़ेगा कि अगर इस सवाल में ये पूछा जा रहा है तो क्या आंसर होना चाहिए, ये पूछा जा रहा है तो क्या आंसर होना चाहिए। मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस ये जो कि सवाल का करेक्ट आंसर है। मिनिमम नॉर्मल स्ट्रेस चार सौ होता, अगर होता तो पहला ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होता, और मैक्सिमम शियर स्ट्रेस पूछा जा रहा है तो ऑप्शन नंबर हमारा पाँच सौ करेक्ट होता, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होता। तो नौवें का I hope आपको सबको समझ में आ जाएगा। मैक्सिमम नॉर्मल पूछा जा रहा था इसी वजह से आपका चौदह सौ एमपीए करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number ten. Question number ten भी बिल्कुल ठीक इसी जैसा ही सवाल है, बड़े ध्यान से देखिएगा, बहुत ही अच्छा सवाल है, इसको भी सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन ये कहा जा रहा है a body subjected to two mutually stress, दोनों स्ट्रेस टेंसाइल में है, नहीं सॉरी पहला टेंसाइल में दूसरा कॉम्प्रेसिव में है। तो पहला जो मान लिखा है एफ एक्स बराबर वो लिखा है ट्वेंटी, यूनिट नहीं लिखते क्योंकि दोनों में सेम यूनिट है। और दूसरा जो आपका एफ वाई लिखा हुआ है वो कितना लिखा हुआ है, कॉम्प्रेसिव में है। तो कॉम्प्रेसिव में तो सबको पता है कि जो कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस होते हैं वो कैसे लिए जाते हैं, माइनस में। तो ये हमारा कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस माइनस में ले लिया। एक्टिंग परपेंडिकुलर ईच अदर, सही बात है, परपेंडिकुलर होते हैं। तब बताइए मैक्सिमम शियर स्ट्रेस कितना होना चाहिए। तो आपसे पूछा जा रहा है कि अब बताओ सर क्यू मैक्स कितना होना चाहिए, ठीक है। तो क्यू मैक्स निकालने के लिए या तो आप mohr circle से निकाल लो, नहीं mohr circle से निकाल पा रहे हो तो फॉर्मूला लगा लो। तो ये केस केवल एफ एक्स और एफ वाई का है, मतलब ये केस है कि एफ एक्स लगा है और साथ साथ एफ वाई लगा है। तो अगर आपसे पूछा जाता कि बताओ जरा सर इसको mohr circle से मान लीजिए निकालना होता तो mohr circle से कैसे निकालते? तो mohr circle से निकालने के लिए आप लोग पहले एक्स एक्सिस वाई एक्सिस खींच ली, ये ऑरिजिन रहा। तो पहले बताइए सबसे पहला जो पॉइंट मिलेगा वो एफ तो एफ एक्स मिलेगा, तो एफ एक्स का पॉइंट बीस से प्लस बीस, तो प्लस बीस का पॉइंट आपका यहाँ कहीं आ जाएगा। और जबकि एफ वाई का पॉइंट कितना है माइनस दस, तो माइनस दस का पॉइंट यहाँ कहीं आ जाएगा।
और इनको मिलाते हुए जो सर्कल बनेगा वही तो आपका mohr circle बनेगा, बट इसका सेंटर ऑरिजिन नहीं होगा, थोड़ा सा आगे होगा। तो एक बात बताओ, ये पॉइंट बीस का है, ये पॉइंट माइनस दस का है, तो यहां से लेकर यहां तक की पूरी दूरी कितनी हो जाएगी? तो आपका हो रही ये दूरी बीस है, ये दूरी दस है, तो पूरी दूरी कितनी हो रही तीस। तो ये जो तीस आएगा ये डायमीटर आएगा ना, तो डायमीटर तो निकल के आया तीस, बट अगर रेडियस पूछी जाए तो रेडियस निकल के आएगी पंद्रह। और मेरे भाई जो रेडियस होती है mohr circle की वही तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होता है, तो रेडियस ही मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होगा। इसी वजह से कह सकते हैं कि जो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होगा वो हमारा आंसर पंद्रह करेक्ट हो जाएगा। तो पंद्रह देख लीजिए किसमें है, तो पंद्रह देखिए ऑप्शन नंबर हमारा सी, फिफ्टीन किलो न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, तो ऑप्शन नंबर सी दसवें का करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन देखिए जो हमने सवाल को बताया, सोल्यूशन बताया, ये सोल्यूशन जो है mohr circle से, अगर आप चाहते तो इसको mohr circle से न लगाकर आप अपने एनालिटिकल मेथड से भी लगा सकते हो। कैसे एनालिटिकल मेथड से लगा सकते हो उस बात को भी समझ लीजिए। अगर आपको ये एनालिटिकल मेथड से लगाना है तो एनालिटिकल मेथड से लगाने के लिए आपको याद होना चाहिए कुछ फॉर्मूले। अगर आपको याद हो तो यहाँ पर हमको बताया गया था कि यदि ये एफ एक्स लगा हो, ये एफ वाई लगा हो, तो इस वाले केस में जो शियर स्ट्रेस क्यू का फॉर्मूला बनता है वो फॉर्मूला बताया गया था F Y minus F X by two, और आगे होता है साइन टू थीटा। बट आपको मैक्सिमम शियर स्ट्रेस निकालना है तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस निकालना है तो ये साइन टू थीटा का मान है ये भी मैक्सिमम रखना पड़ेगा, और साइन टू थीटा का जो मैक्सिमम मान होता है वो वन होता है। हालांकि ये जो वन मिलता है ये मिलता है थीटा बराबर पैंतालीस डिग्री पर, तो जैसे ही आप थीटा बराबर पैंतालीस डिग्री यहाँ रखेंगे तो साइन टू थीटा वन मिलेगा। तो बताओ जरा मैक्सिमम जो शियर स्ट्रेस मिलेगा क्यू मैक्स वो कितना आ जाएगा, तो ये आ जाएगा F Y minus F X by two. अब एक बात बताओ एफ वाई है कितना, तो एफ वाई है माइनस दस, एफ एक्स कितना है बीस, तो माइनस बीस पहले से ही हो जाएगा बाई टू। तो ये डेटा भी सॉल्व करके देख लीजिए, तो ये आंसर आ जाएगा माइनस पंद्रह, और जो भी मात्रा को किलो न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर वही सेम मात्रा का जाएगा। तो यहाँ पर माइनस और प्लस चिन्ह से मतलब नहीं होता, यहाँ मेन मतलब होता है उसके मैग्नीट्यूड से। तो आपको पंद्रह आपको मैग्नीट्यूड मिल गया, इसलिए जो ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। तो चाहे आप एनालिटिकल मेथड से लगाइए चाहे ग्राफिकल मेथड से लगाइए, आपका करेक्ट आंसर आएगा। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर दसवें का ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां देखिए क्या बोला जा रहा है। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां पढ़ते हैं क्या है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां ये है, the radius of Mohr circle, radius of Mohr circle कहा जा रहा है कि mohr circle की जो रेडियस होती है is equal to किसके इक्वल होती है। तो आप सबको पता है कि जो mohr circle की रेडियस होती है रेडियस होती है वो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस के बराबर होती है। रेडियस ऑफ mohr circle किसके बराबर होती है? मैक्सिमम शियर स्ट्रेस के। तो ढूंढिए कहीं मैक्सिमम शियर स्ट्रेस है कि नहीं है। तो सर पूरे ऑप्शन को पढ़ के देख लीजिए, कहीं पर भी मैक्सिमम शियर स्ट्रेस नहीं लिखा। कोई बात नहीं, जो भी ऑप्शन आपके बने हैं वो सारे के सारे ऑप्शन बने हैं प्रिंसिपल स्ट्रेस के पदों में, प्रिंसिपल स्ट्रेस के पदों में, प्रिंसिपल स्ट्रेस के पदों में, प्रिंसिपल स्ट्रेस के पदों में। तो हमें आपका आंसर भी प्रिंसिपल स्ट्रेस के पदों में ही ढूंढना पड़ेगा। चलो फिर स्टार्ट करते समझना। ये बताइए, अगर हम लोग एक जनरल mohr circle यहाँ ड्रॉ कर दें, मान लीजिए ये मेरे पास जनरल mohr circle है, तो जनरल mohr circle है तो आप ऐसा कह सकते हो कि यहाँ मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस होगा एफ वन, यहाँ पर मिनिमम नॉर्मल स्ट्रेस होगा जिसको बोला जाएगा एफ टू। तो एक बात बताओ जरा, ये हमारा ओरिजिन रहा और ये रहा सेंटर, तो maximum normal stress F one रहा, मिनिमम नॉर्मल स्ट्रेस क्या रहा, एफ टू रहा। तो एक बात बताइए जरा, जो मैक्सिमम नॉर्मल और minimum normal stress F one और एफ टू हैं, इन्हीं को तो हम प्रिंसिपल स्ट्रेस कहते हैं। तो ये एफ वन एफ टू को हम प्रिंसिपल स्ट्रेस भी कहा जा सकता है। अब एक बात बताओ, यहां से लेकर यहां तक की दूरी एफ वन है, यहां से लेकर यहां तक की दूरी एफ टू है, तो यहां से लेकर यहां तक की दूरी कितनी आ जाएगी, तो कहोगे F one minus F two. तो मेरे भाई जो F one minus F two आएगा वो तो डायमीटर आएगा ना, F one minus F two. तो बताइए जरा इसकी रेडियस कितनी हो जाएगी, तो रेडियस हो जाएगी इसकी F one minus F two बटे दो। तो सर ये इसकी रेडियस होती है, और जो रेडियस होती है वही तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होता है। तो आप कह सकते हो कि रेडियस या मैक्सिमम शियर स्ट्रेस आपका F one minus F two बटे दो आ गया, तो F one minus F two बटे दो। अब ढूंढ लीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो पहला लिखा है sum of two principal plane, यानी F one plus F two होता है, नहीं सर गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन लिखा है difference two principal stress, difference है, अंतर है, अंतर नहीं सर, अंतर का भी आधा है, half the half the sum of two principal plane, यानी दोनों के योगफल का आधा है, नहीं सर ऐसा भी नहीं है। Half the difference of two principal stress, ये सही है, half the difference of two principal stress, यानी दोनों के अंतर का आधा। तो इसका मतलब ग्यारहवें का जो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। तो ग्यारहवें क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए बारहवां। अब क्वेश्चन नंबर बारहवां देखते हैं क्या कहा जा रहा है। तो क्वेश्चन नंबर बारहवां ये है कि plane stress at a point in a body is defined by the principal stress three sigma and sigma. कहा जा रहा है कि किसी बॉडी पर जो दो प्रिंसिपल स्ट्रेस बोले जा रहे हैं वो थ्री सिग्मा और सिग्मा है, ठीक। The ratio of the normal stress, कहा जा रहा है कि उसमें normal stress to maximum shear stress का बताइए अनुपात कितना होना चाहिए ऑन the plane of maximum shear stress is. कहा जा रहा है कि नॉर्मल स्ट्रेस एफ एन और मैक्सिमम शियर स्ट्रेस का तुम अनुपात तो बताओ हमें, लेकिन यह अनुपात आपको वहां बताना है, the ratio of normal stress to the maximum shear stress on the plane of maximum shear stress, यानी उस प्लेन पे बताना है जहां पर मैक्सिमम शियर स्ट्रेस आएगा। तो जहां पर मैक्सिमम शियर स्ट्रेस आए उस प्लेन पर नॉर्मल स्ट्रेस और मैक्सिमम शियर स्ट्रेस का आपको क्या बताना है, अनुपात बताना है। लेकिन चलिए इन्होंने दे रखा है कि जो दो प्रिंसिपल स्ट्रेस है थ्री सिग्मा और सिग्मा है, तो इनमें से जो थ्री सिग्मा होगा ये मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस हो जाएगा और जो सिग्मा है वो आपका मिनिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस हो जाएगा। तो चलो फिर हम लोग को ये सवाल mohr circle से खींचना जरा आसान रहेगा। तो आप कह सकते हैं mohr circle से ड्रॉ करना हो तो ये हमारा mohr circle बना लेते हैं। तो मैक्सिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस कितना है तो कहोगे थ्री सिग्मा, ये पॉइंट सर थ्री सिग्मा का हुआ। मिनिमम प्रिंसिपल स्ट्रेस कितना है सिग्मा, ये पॉइंट सिग्मा का हुआ। तो अगर आपसे पूछा जाए बताओ जरा इसका mohr circle कैसे बने, तो mohr circle हमने बना दिया, ये सर इसका mohr circle रहा, ये थ्री सिग्मा है और ये तुम्हारा सिग्मा है। तो पूछा जा रहा है कि उस प्लेन पर जहां पर मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होगा उस प्लेन पर नॉर्मल स्ट्रेस और मैक्सिमम शियर स्ट्रेस का अनुपात बताओ। तो मेरे भाई मैक्सिमम शियर स्ट्रेस तो इस प्लेन पर होता है, तो इस प्लेन पर मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होगा तो वहां पर नॉर्मल स्ट्रेस और मैक्सिमम शियर स्ट्रेस का अनुपात बताना है। तो मेरे भाई बहुत ध्यान से सुनना, अगर ये थ्री सिग्मा है ये सिग्मा है तो ये कंफर्म थ्री सिग्मा और सिग्मा का आधा वाला पॉइंट होगा, तो थ्री सिग्मा प्लस सिग्मा बटे दो मिड पॉइंट निर्देशांक, तो ये कंफर्म जो पॉइंट होगा ये हमारे टू सिग्मा का पॉइंट होगा। तो ये पॉइंट हमारे टू सिग्मा का होगा, मतलब यहां से लेकर यहां तक की दूरी कितनी होगी टू सिग्मा। तो अगर यहां से लेकर यहां तक की दूरी टू सिग्मा है तो आप कह सकते हो कि जो नॉर्मल स्ट्रेस रहेगा इस प्लेन पर, इस प्लेन पर जो नॉर्मल स्ट्रेस रहेगा वो रहेगा आपका टू सिग्मा, टू सिग्मा। और कहा जाए कि इस प्लेन पर बताइए शियर स्ट्रेस बताइए इस प्लेन पर कितना होना चाहिए जो आपका मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होगा। तो भैया मैक्सिमम जो शियर स्ट्रेस होता है वो तो mohr circle की रेडियस होती है। तो ये बताओ अगर ये थ्री सिग्मा ये सिग्मा है तो ये पूरी दूरी कितनी होगी टू सिग्मा, बट ये जो टू सिग्मा है ये तो मेरा डायमीटर आएगा ना, तो रेडियस निकालनी तो आधा कीजिए, तो रेडियस आधी हो जाएगी तो वही ये वैल्यू भी होगी। तो आप कह सकते हो कि three sigma minus sigma two sigma और बटे दो सिग्मा, तो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस हो जाएगा सिग्मा। तो आपने जिस प्लेन पर मैक्सिमम शियर स्ट्रेस पाया जाएगा उस प्लेन पर नॉर्मल स्ट्रेस और मैक्सिमम शियर स्ट्रेस निकाल लिया। तो अब अनुपात पूछा जा रहा है ना, देखो इन दोनों का अगर अनुपात पूछा जाए तो ये अनुपात यहाँ बना के देख लीजिए, तो ये अनुपात कंफर्म जो अनुपात निकलेगा ये अनुपात हो जाएगा हमारा दो, भाई टू सिग्मा ऊपर सिग्मा नीचे, तो जो अनुपात बनेगा वो दो आ जाएगा। तो देख लीजिए मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस और मैक्सिमम शियर स्ट्रेस का अनुपात जहां पर मैक्सिमम शियर स्ट्रेस होगा तो वो अनुपात निकल के आ गया आपका दो। तो इसलिए जो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा वो बारहवें का बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो बारहवें का आंसर हो गया हमारा बी। ये mohr circle से आपका आसान पड़ा। क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं नेक्स्ट।
तेरहवां नंबर तेरहवां नंबर क्वेश्चन ये बोला जा रहा है कि which of the following Mohr circle represent the state of pure shear. कहा जा रहा है प्योर शियर का mohr circle बताइए इनमें से कैसे बनेगा। आपको एक और बात बता दे, mohr circle कभी भी ये फॉर्म नहीं बनता, कभी भी नहीं। हमेशा mohr circle ऐसे बनेगा कि mohr circle का जो भी सेंटर हो, जो भी सेंटर हो वो हमेशा एक्स एक्सिस में हो। तो अगर सेंटर mohr circle का एक्स एक्सिस में नहीं है तो वो ऑप्शन पहले ही गलत हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो पूरी तरह से गलत हो जाएगा। इन्होंने बोला है प्योर शियर का mohr circle, तो आप सबको पता है कि प्योर शियर की कंडीशन होती है कुछ ये, तो ये कंडीशन प्योर शियर की होती है। अब आपको सबको बताया दिया है कि प्योर शियर का जो mohr circle बनता है, इस कंडीशन का जो mohr circle बनता है तो एफ एक्स नहीं है, एफ वाई नहीं है, तो यहां से प्लस क्यू ऊपर और यहां से नीचे, तो दोनों को हमारा कह सकते हो ये जो जे और ये जो के मिलेगा है और इसको सेंटर मानकर जो mohr circle रिश्ता है यही तो प्योर शियर का mohr circle होता है। तो हमेशा प्योर शियर का जो mohr circle होगा वो ऐसा बनेगा कि उसका जो सेंटर होगा और जो ऑरिजिन होगा वो एक ही बिंदु पर होंगे। तो देख लीजिए प्योर शियर का जो mohr circle होगा वो ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। तो तेरहवें का option number C, pure shear का Mohr circle option number C. Question number अगला देखते हैं फोर्टीन, अच्छा सवाल है, सॉल्व करेंगे क्वेश्चन। क्वेश्चन ये बोला जा रहा है कि ए सर्कल ए सर्कल शाफ्ट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, लिखा नहीं है लेकिन सारे क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं, ध्यान से देखना। A circle shaft subjected to twisted moment result in the maximum shear stress of sixty M P A. कहा जा रहा है कि किसी शाफ्ट को जब ट्विस्टेड मोमेंट लगाते हैं तो उस पर जो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस डेवलप होता है क्यू मैक्स, वो कितना आता है साठ M P A. Maximum shear stress जो डेवलप होता है शाफ्ट में वो साठ एम पी ए आता है। Then the maximum compressive stress बताइए कितना होना चाहिए, मैक्सिमम कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस बताइए इन the material. तो एक बात बताओ, ये कहा जा रहा है कि सब्जेक्टेड टू ट्विस्टिंग, यानी केवल और केवल ट्विस्टिंग की जा रही है। तो ट्विस्टिंग की जाने का मतलब सीधा सीधा ये हो सकता है कि आपकी जो शाफ्ट है उसमें केवल प्योर शियर है। तो मेरे भाई प्योर शियर है तो अभी ये भी बताया था कि प्योर शियर है और ये जो क्यू है इस क्यू का मान देखा जाए कितना है, तो क्यू का मान है साठ एम पी ए, सिक्सटी एम पी ए। तो अभी यही बताया था कि प्योर शियर का जो mohr circle बनता है वो कुछ ये बनता है, और आप सबको पता है कि ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट ऑरिजिन से इक्वल दूरी पर होगा और वो दूरी होगी हमारी कितनी, सिक्सटी, सिक्सटी और सिक्सटी। अब ये ये पॉइंट बताइए, ये पॉइंट है मैक्सिमम शियर स्ट्रेस, ये पॉइंट है मिनिमम शियर स्ट्रेस, ये पॉइंट है मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेस या प्रिंसिपल स्ट्रेस, और ये पॉइंट है मिनिमम मिनिमम टेंसाइल नहीं सॉरी इसको बोला ये टेंसाइल है टोटल प्लस है और ये माइनस में आएगा।
इसलिए ये आपका मैक्सिमम कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस हो जाएगा। तो इन्होंने मैक्सिमम कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस पूछा था, तो मैक्सिमम कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस पूछा था, इसी वजह से आपका प्लस साठ नहीं माइनस साठ आंसर हो रहा। तो देख लीजिए माइनस साठ आंसर कौन सा है, तो सर ये नहीं हो सकता, तीस है, नब्बे नहीं हो सकता, एक सौ बीस नहीं हो सकता, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, बी। लेकिन अगर ये हमसे मैक्सिमम टेंसाइल पूछा जाता तो भी इसका करेक्ट आंसर हमारा बी ही होता। तो जब भी कभी इस तरह का कोई क्वेश्चन आए कि किसी शाफ्ट में आपने ट्विस्टिंग लगाया है, शियर स्ट्रेस दे दिया जा रहा है और फिर पूछा जा रहा है बताओ मैक्सिमम टेंसाइल मैक्सिमम कॉम्प्रेसिव क्या है, तो इस तरह से mohr circle खींचिए, maximum tensile, maximum compressive, maximum shear, minimum shear, आपको पता चल जाएगा। क्वेश्चन नंबर ये हमारा फोर्टीन का जो ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बढ़िया सवाल है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन भी कहा जा रहा है consider a two dimensional state of stress given for an element. देखिए स्टेट ऑफ स्ट्रेस दिया है, देखिए एफ एक्स दो सौ एम पी ए है, वो टेंसाइल में है। देखिए एफ एक्स का जो मान है वो दो सौ है बट वो पॉजिटिव में है, जबकि एफ वाई जो है वो कितना है हमारा, तो वो सौ है बट वो कैसा है, निगेटिव है, क्योंकि कॉम्प्रेसिव नेचर है। तो बोला जा रहा है what are the coordinate of centre of Mohr circle, यानी mohr circle के जो सेंटर होंगे उनके निर्देशांक बताइए क्या होना चाहिए। तो भैया mohr circle के सेंटर के निर्देशांक है पूछे जा रहे हैं, तो मेरे भाई सेंटर के निर्देशांक देखो बहुत सारे ऑप्शन वैसे ही गलत हो सकते हैं। हमने हमेशा बताया है कि mohr circle का हमेशा जो सेंटर आएगा वो एक्स एक्सिस में आएगा, तो इस एक्स एक्सिस में हमेशा जो वाई कोऑर्डिनेट होता है वो कितना होता है, जीरो। तो इसका मतलब वाई कोऑर्डिनेट जीरो है तो ये ऑप्शन कभी नहीं हो सकता, ये ऑप्शन कभी नहीं हो सकता, समझ पा रहे होंगे। तो दो ऑप्शन तो हमने ऐसे ही गलत कर दिए। चलिए फिर अब सवाल को सॉल्व करते हैं। तो आप ये बताइए जरा एफ एक्स कितना है, तो एफ एक्स दो सौ, तो यहाँ ये दो सौ का पॉइंट आ गया प्लस दो सौ, और एफ वाई कितना है माइनस सौ, तो ये माइनस सौ का पॉइंट आ गया। तो एक बात बताइए mohr circle बना दीजिए, तो mohr circle बनाया जाए तो mohr circle कुछ ऐसे बनेगा, ऐसे बनेगा। तो एक बात बताइए दो सौ कॉमा जीरो और ये माइनस सौ कॉमा जीरो, तो आपको सेंटर के निर्देशांक पूछे जा रहे हैं, ऑरिजिन के नहीं सेंटर के। तो जो सेंटर होता है वो इस और इस पॉइंट के बीचों बीच होता है ना, वो भी कोऑर्डिनेट पूछे जा रहे हैं। तो आप सबको पता होना चाहिए कि सी के कोऑर्डिनेट डालना है या दो बिंदुओं के बीच का कोऑर्डिनेट डालना है, तो फॉर्मूला होता है x one plus x two by two, तो दो सौ प्लस सौ, लेकिन प्लस नहीं माइनस सौ, तो दो सौ माइनस सौ कितना हो जाएगा सौ बटे दो पचास, और वाई कोऑर्डिनेट का कोई मतलब ही नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि सेंटर का जो निर्देशांक हो जाएंगे वो हमारे पचास कॉमा जीरो हो जाएंगे। तो पचास कॉमा जीरो हो गए तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का वो हमारा ऑप्शन नंबर डी। सेंटर के निर्देशांक पूछे थे, कुछ और नहीं मान पूछा था, इसलिए सेंटर निर्देशांक हो जाएंगे पचास कॉमा जीरो। रेडियस वगैरह पूछी जाती है या कुछ और पैरामीटर्स पूछे जाते हैं तो वो भी हम लोग बता देते हैं। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर आपका पंद्रहवें का ऑप्शन नंबर डी।